Hello guys, welcome again to CodeGrills. So guys, आज के इस अमेजिंग video में मैं आपके लिए एक बहुत ही अमेजिंग एंड इंटरेस्टिंग टॉपिक लेके आया हूँ, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे Amazon AWS RDP को अपने एंड्रॉयड फ़ोन में कम्प्लीटली सेटअप कर सकते हो एंड कैसे उसमें विंडोज़ क्लाइंट RDP को अपने एंड्रॉयड फ़ोन में यूज़ कर सकते हो। यस गाइस, इस video का मैंने Part 1 पहले बनाया था, जिसमें मैंने आपको बताया था कि आप कैसे aws rdp का एक फ्री अकाउंट कैसे क्रिएट कर सकते हो। तो अगर आपने वो वाली video चेकआउट नहीं की है तो सबसे पहले उस video को जाके देखो, then इस video को कंटिन्यू करना। लिंक डिस्क्रिप्शन में आप जाके वहाँ से डायरेक्टली video पे विजिट कर सकते हो। So guys, without wasting any time, let's move on to the screen and let's get started. So guys, aws rdp का सेटअप करने के लिए आपको सबसे पहले अपने क्रोम ब्राउज़र पे जाना है। क्रोम ब्राउज़र पे जाने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है aws Amazon, then आपको एंटर पे क्लिक कर देना है। Then जो आपको फर्स्ट वेबसाइट मिलेगी, आपको सिंपली इस वेबसाइट पे आ जाना है। वेबसाइट पे आने के बाद आपको ऊपर 3 डॉट्स पे क्लिक करके आपको इसको डेस्कटॉप साइट पे इनेबल कर देना है। एक बार डेस्कटॉप साइट जैसे इनेबल हो जाए, then आपको यहाँ पे टॉप राइट पे एक बटन देखने को मिल जाएगा, sign in into the console. आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। सो गाइस, अब यहाँ पे आप देख सकते हो, आपको यहाँ पे आप साइन इन करना है। मैंने अपने फर्स्ट video के पार्ट में बता दिया था कि कैसे आप एक फ्री अकाउंट क्रिएट कर सकते हो। तो अगर आपने वो वाली video नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जाके पहले उस video पे जाओ, video पे चेकआउट करो एंड वहाँ पे कैसे अकाउंट क्रिएट करते हैं वो सीख लो। Then आपको सिंपली यहाँ पे लॉगिन कर लेना है जो हमने पहले अकाउंट क्रिएट कर रखा था। ओके गाइस, अब यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने साइन इन कर लिया है वो अकाउंट यूज़ करके जो मैंने पहले क्रिएट कर रखा था। Then आपको सिंपली यहाँ पे आपको ऊपर राइट में लेफ्ट में मीन्स आपको एक बटन मिल जाएगा सर्विसेज का। आपको सिंपली यहाँ पे सर्विसेज पे क्लिक करना है। सर्विसेज पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक बटन देखने को मिल जाएगा ई टू सी। अगर आपको यहाँ पे ई टू सी दिखता नहीं है तो आप यहाँ पे सर्च कर सकते हो ई टू then सी। अब जैसे यहाँ पे ये सर्च करोगे तो यहाँ पे एक सर्च रिजल्ट आपको दिखा देगा। अब यहाँ पे देख सकते हो ई टू सी, तो आपको सबसे पहले इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। ओके गाइस, अब यहाँ पे आप देख सकते हो आपको यहाँ पे लॉन्च इंस्टेंस नाम का एक बटन देखने को मिल जाएगा ऑरेंज कलर से। आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। Then launch instance जो पहला ऑप्शन है आपको वो सेलेक्ट कर लेना है। इतना सेलेक्ट करने के बाद आपको फिर से इस पर क्लिक करना है। ओके गाइस, अब यहाँ पे आप देख सकते हो आप कुछ इस टाइप के इंटरफेस पे आ जाओगे। Then आपको यहाँ पे नेम में एक अपना जो आप सर्वर बना रहे हो उस सर्वर का आप नाम यहाँ पे डाल सकते हो। तो यहाँ पे मैं नाम डाल देता हूँ।
CodeGrills. ओके गाइस, इतना करने के बाद आपको नीचे यहाँ पे जो भी आपको ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ करना है अपने RDP के अंदर, तो आप वो यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे मैं विंडोज़ के लिए RDP क्रिएट कर रहा हूँ, यहाँ पे मैं विंडोज़ सेलेक्ट कर लूँगा। इतना करने के बाद आपको जो यहाँ पे डिफ़ॉल्ट दे रहा है आपको यहाँ पे कंफर्म चेंजेस कर लेना है। इतना करने के बाद जो आपको जिसमें जो भी डिफ़ॉल्ट आपको डिवाइस दे रहा है आपको वो सेलेक्ट रखना है, मीन्स आपको कोई इस पर छेड़खानी और करना नहीं है। देन आपको यहाँ पे की पेयर लॉगिन देखने को मिल जाएगा। आपको सिंपली यहाँ पे एक ब्लू कलर का बटन मिल जाएगा, क्रिएट न्यू पेयर की। आपको सिंपली यहाँ पे एक अपना नाम डाल देना है पेयर की का, तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ गुरु। एंड देन आपको यहाँ पे डॉट पी ई एम पे ही इसको सेलेक्ट रखना है। देन आपको क्रिएट पेयर की पे क्लिक कर देना है। जैसे आप एक पेयर क्लिक क्लिक करोगे तो आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे एक फ़ाइल डाउनलोड हो चुकी है one point six three K B की। आपको ये फाइल्स को यहाँ पे संभाल के रखना है। देन आपको सिंपली यहाँ पे नीचे जाके आपको सिंपली कुछ करना नहीं है। लास्ट में आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा लॉन्च इंस्टेंस नाम का बटन मिल जाएगा ऑरेंज कलर से, आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। ओके गाइस, अब यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे लिखा आ रहा है इंस्टॉलेशन में जितना भी यहाँ प्रोसेसर है वो यहाँ पे कंप्लीट हो रहा है। ओके, आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे लॉन्च लॉग, आप यहाँ पे सक्सेस देख सकते हो। आपको यहाँ पे सारा सक्सेस मीन्स शो कर रहा है, मीन्स जो हमारा RDP है वो अभी परफेक्टली रन कर रहा है। देन आपको यहाँ पे व्यू ऑल इंस्टेंसेस पे क्लिक कर देना है। ओके, आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे मेरा नाम CodeGrills नाम से मेरा एक आईडी बना आ चुका है। एंड आप यहाँ पे देख सकते हो इंस्टेंस स्टेट पेंडिंग आ रहा है। आपको यहाँ पे वन टू टू मिनट वेट करना है। ये जो आपका पेंडिंग लिखा आ रहा है ये यहाँ पे रनिंग लिखा आ जाएगा। तो आपको यहाँ थोड़ी देर साइड पे वेट कर लेना है।
सो गाइस, अब यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे जो इंस्टेंट स्टेट था वो हमारा यहाँ पे रनिंग आ चुका है। देन आपको सिंपली यहाँ पे जो इस चेक बॉक्स है आपको यहाँ पे इसको क्लिक करना है। अपने इंस्टेंस आईडी के बगल में आपको यहाँ दिख जाएगा नेम के नीचे। देन यहाँ क्लिक करने के बाद आपको ऊपर एक बटन देखने को मिल जाएगा कनेक्ट, आपको सिंपली कनेक्ट पे क्लिक कर देना है। कनेक्ट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे डाउनलोड रिमोट डेस्कटॉप फाइल है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। एंड जैसे आप क्लिक करोगे तो आपका एक RDP फाइल डाउनलोड हो जाएगा सिंपली। इतना करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे हमारा जो पब्लिक डीएनएस है वो आपको देखने को मिल जाएगा। एंड यहाँ पे यूज़र नेम आपका जो है वो एडमिनिस्ट्रेटर है एंड एक पासवर्ड आपको गेट पासवर्ड का बटन मिल जाएगा। तो सबसे पहले आप यहाँ पे एक स्क्रीनशॉट कर लो। स्क्रीनशॉट करने से जो आपका पब्लिक डीएनएस रहेगा आपको यहाँ पे ये याद रहेगा, तो आप उसको यहाँ से कॉपी भी कर सकते हो एंड कॉपी करके रख लो, आपको ज़रूरत पड़ेगा आगे। तो आपको सिंपली गेट पासवर्ड पे भी क्लिक कर देना है। पासवर्ड पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे लिखा आ रहा है, देखो यहाँ पे लिखा हुआ है पासवर्ड नॉट अवेलेबल येट। आपको इस जगह पे फोर मिनट्स वेट करना पड़ेगा। जब भी आप अपने लॉन्च मीन्स जो इंस्टेंस है उसको अगर लॉन्च करोगे तो आपको यहाँ पे चार मिनट वेट करना पड़ेगा आपको पासवर्ड लेने के लिए। ये बस आपको एक ही बार करने की ज़रूरत है, आपको बार बार करने की ज़रूरत नहीं है। तो आपको यहाँ पे थोड़ी देर वेट कर लेना है।
यहाँ पे मैं वीडियो को पॉज कर दे रहा हूँ एंड जैसे मेरे फोर मिनट्स कंप्लीट हो जाएंगे तो मैं वहाँ से वीडियो को कंटिन्यू कर लूँगा। ओके गाइस, यहाँ पे मेरा फोर मिनट्स कंप्लीट हो चुका है। देन आपको फिर से यहाँ पे चेक बॉक्स पे क्लिक करने के बाद कनेक्ट पे क्लिक करना है। कनेक्ट पे क्लिक करने के बाद आपको सिंपली फिर से यहाँ पे गेट पासवर्ड पे क्लिक करना है। एंड जैसे आप यहाँ पे गेट पासवर्ड पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे एक की पेयर पाथ मांग रहा है, तो आपको सिंपली यहाँ पे चूज़ फाइल पे क्लिक करना है। एंड आपको यहाँ पे पहली वाली फाइल जो मैंने पहले डाउनलोड करवाई थी, जो पेम फाइल थी पी ई एम, आपको वो वाली फाइल को यहाँ से सिंपली जो मैंने आपने डाउनलोड किया था आपको वो वाली फाइल को यहाँ पे अटैच कर देना ब्राउज़ करके। तो यहाँ पे मैं अपने डाउनलोड्स पे चले जाता हूँ। देन यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे एक गुरु डॉट पेम नाम का एक आपको फाइल मिल जाएगा। इतना करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा डिक्रिप्ट पासवर्ड, आपको सिंपली डिक्रिप्ट कर देना है। एंड यस गाइस, अब यहाँ पे आप देख सकते हो आपको एक पासवर्ड देखने को मिल जाएगा। आपको सिंपली इस पासवर्ड को यहाँ से कॉपी कर लेना है एंड आप इस पासवर्ड को कहीं सेव कर लेना क्योंकि फ्यूचर में आपको इसकी ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पे आपको फिर इतना करने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे क्लोज़ पे क्लिक कर देना है। क्लोज़ पे क्लिक करने के बाद आपको सिंपली जो मैंने यहाँ पे एक आपको प्ले स्टोर से एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना है। इस एप्लीकेशन का नाम है रिमोट डेस्कटॉप। एक मिनट मैं आपको दिखा देता हूँ। ओके गाइस, ये वाला एप्लीकेशन है, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप जाके वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड करने के बाद आपको सिंपली अपने क्रोम ब्राउज़र पे जाना है, देन आपको डाउनलोड्स पे जाना है। डाउनलोड्स पे जाने के बाद यहाँ पे एक RDP फाइल डाउनलोड होगी, आपको वो वाली फाइल पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप देख सकते हो। देन यहाँ पे आपको ओपन विथ आरडी क्लाइंट से आपको उसको ओपन करना है। इतना करने के बाद आपको यहाँ पे एक्सेप्ट करना है। एक्सेप्ट करने के बाद आपको यहाँ पे ऊपर प्लस का आइकन देखने को मिल जाएगा, इस पर क्लिक करने के बाद ऐड पीसी पे क्लिक करना है। पीसी पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे डोमेन डालना है। मीन्स मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आपको अपने क्रोम ब्राउज़र पे आना है, देन आपको सिंपली कनेक्ट पे क्लिक करना है। कनेक्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे यहाँ आप देख सकते हो पब्लिक डीएनएस मिल जाएगा। आपको सिंपली यहाँ से पब्लिक डीएनएस को कॉपी कर लेना है पूरा। कॉपी करने के बाद सिंपली आपको इसको यहाँ पे एंटर कर देना है। देन इतना करने के बाद आपको सिंपली ऊपर सेव पे क्लिक कर देना है। सेव पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे एक हमारा पीसी ऐड हो चुका है। देन आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो आपको एक यूज़र नेम एंड पासवर्ड मांग रहा है। तो आप यहाँ पे अपने क्रोम ब्राउज़र पर वापस आओगे तो आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे यूज़र नेम है हमारा एडमिनिस्ट्रेटर। तो आपको सिंपली एडमिनिस्ट्रेटर यहाँ पे डाल देना है। एंड जो आपने पासवर्ड यहाँ पे क्लिक किया था आपको मिल जाएगा यहाँ पे पासवर्ड। इसको मैं एक बार फिर से डिक्रिप्ट कर लेता हूँ। ओके, यहाँ डिक्रिप्ट करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो आपको यहाँ पे पासवर्ड मिल जाएगा। देन आपको उसको कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आपको पासवर्ड सिंपली यहाँ पे पासवर्ड जगह पे जाके डालना है। देन आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे आपको जो थोड़ी देर वेट कर लेना, आप यहाँ देख सकते हो कॉन्फ़िगरिंग रिमोट कंट्रोल आपको यहाँ पे मिल जाएगा।
ओके गाइस, अब यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे हमारा जो पीसी था उसमें हमारा लॉगिन यहाँ पे होने जा रहा है। बूम गाइस, अब यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे जो हमारा विंडोज़ था वो हमारे अब एंड्रॉयड फ़ोन में यहाँ पे सक्सेसफुली रन हो चुका है। एंड ये आपको बहुत एक अच्छा RDP है, इसमें आपको बहुत अच्छे प्रोवाइड फीचर्स आपको बहुत अच्छे मिल जाते हैं। एंड गाइस आप यहाँ पे देख सकते हो आपको यहाँ पे राइट साइड में आपको सारे यहाँ इस पीसी के जो भी है फंक्शनैलिटी फीचर्स स्पेक्स आपको सब देखने को मिल जाएंगे। आपको टोटल मेमोरी आप देख सकते हो, आर्किटेक्चर AMD 64 है। एंड आप यहाँ पे सब कुछ चेक कर सकते हो, IP क्या है एंड बहुत कुछ यहाँ पे आप चेक कर सकते हो। एंड अगर आपको यहाँ पे मैं इसको रन करके दिखाऊं तो आप देख सकते हो ये पूरा एक कंप्लीट पीसी की तरह वर्क कर रहा है। एंड आप यहाँ देख सकते हो ये एक फाइल मैनेजर मैंने यहाँ पे ओपन किया। Then यहाँ पे आपको स्टार्ट बटन पे अगर मैं लेके जाऊँ विंडोज़ पे, आप यहाँ पे देख सकते हो ये एक पूरा पीसी की तरह यहाँ पे वर्क कर रहा है। एंड आप यहाँ पे सब कुछ ईजिली यहाँ पे रन कर सकते हो, जितने भी इसके अंदर सॉफ्टवेयर्स वगैरह होते हैं पीसी के एंड जितने भी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर्स होते हैं आप सब इसे ईजिली यूज़ कर सकते हो। एंड uh, आपको मैं एक एडवाइस दे देता हूँ, क्योंकि इसमें जो इंटरनेट एक्सप्लोरर है हमारा वो प्रॉपरली ठीक से वर्क नहीं करता है। तो अगर कभी भी आप RDP यहाँ पे यूज़ करने जाओ एंड आपको इंटरनेट की ज़रूरत पड़े तो आप यहाँ पे एक क्रोम ब्राउज़र को अपने इसके अंदर इंस्टॉल कर सकते हो। क्रोम ब्राउज़र से क्या होगा कि आपका जो क्रोम ब्राउज़र होगा वो परफेक्टली इसके अंदर रन करेगा। तो ये एक बेस्ट ऑप्शन रहेगा कि आप यहाँ पे जाके क्रोम ब्राउज़र को इंस्टॉल कर लो। आपको अगर क्रोम ब्राउज़र इंस्टॉल करना है तो वो बहुत ईजी है, आपको सिंपली यहाँ पे जाके एक न्यू टैब ओपन करना है। न्यू टैब ओपन करने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे सर्च कर लेना है क्रोम डाउनलोड। आप यहाँ पे जाके टाइप कर सकते हो ऐसे क्रोम डाउनलोड एंड जाके आप इजीली कोई भी फाइल्स वगैरह डाउनलोड कर सकते हो। एंड अगर आप इसके अंदर कोई भी फाइल्स डाउनलोड करोगे तो वो आपके इंटरनेट से नहीं डाउनलोड होगा, वो इस जो भी आपका पीसी है RDP है उसके अंदर एक अलग से इंटरनेट प्रोवाइडेड है, तो उसका इंटरनेट वहाँ पे यूज़ होगा। सो गाइस एट लास्टली मैं आपको एक एडवाइस दूंगा कि अगर आपका काम जो भी आप काम कर रहे हो अपने RDP पे वो अगर कंप्लीट हो चुका है, मीन्स जो भी आप काम करना चाहते थे वो अब कंप्लीट हो चुका है, तो आप यहाँ पे आपके क्रोम ब्राउज़र में आने के बाद आपको ये वाले RDP को सेलेक्ट करना है। देन आपको ऊपर एक्शंस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा इंस्टेंट स्टेट, एंड इसको जाके यहाँ पे आपको स्टॉप कर देना है। स्टॉप करने के बाद आपको यहाँ पे येस स्टॉप मिल जाएगा, देन आपको उसको स्टॉप कर देना है। यस, अब यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे इंस्टेंट स्टेट यहाँ पे स्टॉपिंग दिखा रहा है एंड कुछ देर बाद ये स्टॉप हो जाएगा। ऐसे क्या होगा कि जो आपका RDP के जो फ्री आवर्स जो आपको मिले हुए हैं, जो कि मंथली सेवन हंड्रेड, सेवन फिफ्टी आवर्स के होते हैं, तो वो आपका यूज़ नहीं होगा, वेस्ट नहीं होगा। एंड ऐसे आपको कोई एक्स्ट्रा चार्ज देने की भी ज़रूरत नहीं है। अगर यहाँ पे आप इसको स्टॉप नहीं करते हो तो जो आपका वॉच आवर था, मीन्स जो भी आप यहाँ पे यूज़ करोगे आवर्स, वो आपका बढ़ते जाएगा एंड एक बार जब लिमिट क्रॉस हो जाएगी तो आपका जो पेमेंट में इश्यूज़ है वो आने लगेंगे। तो आप यहाँ पे स्टॉप कर दोगे तो वो बहुत ज़्यादा बढ़िया रहेगा। देन आपको फिर से अगर रीस्टार्ट करना है देन आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है, देन फिर से आपको एक्शंस पे जाके इंस्टेंट स्टेट पे जाके अब यहाँ पे आपको बटन देखने को मिल जाएगा। आपको सिंपली यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। स्टार्ट पे आप जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पे यस स्टार्ट करोगे, देन फिर से यहाँ पे ये जो आपका RDP था वो स्टार्ट हो जाएगा। देन आप सिंपली अपने RDP क्लाइंट वाले जो आपका एप्लीकेशन है उसमें जाके यहाँ पे आप लॉगिन कर सकते हो एंड आपका फिर से जो RDP था वो सक्सेसफुली यहाँ पे रन करना स्टार्ट हो जाएगा।
सो गाइस, video कैसी लगी लाइक एंड कमेंट करके ज़रूर बताना एंड इसी तरह के और ऑसम कंटेंट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो। Thanks for watching, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then be aware, be safe and bye bye.